तो एक बार फिर से प्रभु yeshu masih के नाम से आप सबको जय मसीह की। तो हम जैसे कि सीरीज़ कंप्लीट कर रहे थे why was Lucifer innocent, जो ये सीरीज़ भाई एक शैतानी किताब है, उसमें एक भाई ने वीडियो बनाया है ये साबित करते हुए कि lucifer जो है ना, यानी शैतान जो है वो भाई बिल्कुल क्या है, निर्दोष है। हमने उस शैतानी किताब का चैप्टर वन का जवाब दिया, चैप्टर टू का जवाब दिया, और ये इस सीरीज़ का सबसे अंतिम वीडियो है चैप्टर थ्री। और इस चैप्टर थ्री में भाई और भी ज़्यादा साबित कर रहे हैं कि भाई शैतान सच में निर्दोष था। कुछ सबूत दे रहे हैं, चलिए देखते हैं।
Chapter number three, Lucifer was innocent. So guys, what do you think? Personally बताओ, what is Lucifer? शैतान, राइट? Satan, जिसके दो रेड कलर के हॉर्न्स हैं, जिसकी एक पॉइंटी टेल है, पूरा लाल है, फुल रेडिश टाइप का दिखता है, राइट?
रॉन्ग।
एंड गाइस, जिसे the master of manipulation, the father of lies कहा जाता है, इतनी सारी बुरी भली चीज़, अ, कहा जाता है, तो एक दिमाग में हमारा एक माइंडसेट भी सेट हो गया कि ये कुछ इस तरीके का दिखता होगा।
चिलगोजे भाई हमारा मत बोल, हमारे दिमाग में माइंडसेट ऐसा हो गया, ठीक है, हमारा मत बोल, तेरा हुआ होगा। हम विश्वासी लोग जानते हैं कि lucifer कैसा दिखता है, ठीक है।
इवन अगर हम लोग मूवीज से रेफरेंस ले कि तो फिर ये कुछ उसके पिक्चर्स है, ये कुछ इस तरीके का दिखता होगा। लेकिन आज मैं आपको इन रियलिटी दिखाऊंगा कि lucifer किस तरीके का दिखता है।
अरे भाई आज पहली बार यूट्यूब में कोई भाई हमें शैतान दिखाने वाला है, वो कैसा दिखता है।
Okay.
अरे भाई तू फोटो कहाँ से खींच के आया, कौन सा कैमरा से फोटो खींचा भाई, जरा बता दे यार प्लीज प्लीज। मुझे भी सबको बताना है ना, एक्सपोज करना है, सबको बताना है कि शैतान कैसे दिखता है। बाप रे भाई तू फोटो खींच के आ गया, वाह भाई वाह।
Oh no.
चलिए दिखा भाई, दिखा, जल्दी दिखा यार, जल्दी दिखा।
उसकी एक पेंटिंग है, ये देखिए।
<laughs>
I got you, homie.
वाह रे वाह मेरे चिलगोजे, लोगों को बेवकूफ बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका है। ये चिलगोजा फ्रेंच आर्टिस्ट अलेक्जेंडर कैबिनेल की पेंटिंग उठाता है, जिस पेंटिंग का नाम है दी fallen angel, जो 1847 में पेंट की गई थी, और बोलता है कि ये ओरिजिनल पेंटिंग है lucifer की। अरे भाई वो अलेक्जेंडर कैबिनेल फ्रेंच पेंटर है भाई, ऐसे हजारों लाखों पेंटिंग्स है जो लोगों ने इमेजिन करके बनाई है, अपने दिमाग से ऐसे सोच समझ के बनाई है। ये कोई ओरिजिनल उसको देख देख के ऐसा, हाँ शैतान थोड़ा लेफ्ट, हाँ हाँ थोड़ा थोड़ा राइट, हाथ ऐसे करो, हाथ ऐसे करो, जैसे वो टाइटैनिक में <laughs> हाथ ऐसे करो, हाँ हाँ बिल्कुल अच्छा बन गया। ऐसे दूसरे देख देख के नहीं बनाए भाई, ये बस इमेजिन करके बनाई है। और तू बोल रहा है ओरिजिनल पेंटिंग, और ऐसा बोल रहा है भाई, पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक भी ऐसा बजा रखा है
लेकिन आज मैं आपको इन रियलिटी दिखाऊंगा कि lucifer किस तरीके का दिखता है। उसकी एक पेंटिंग है, ये देखिए।
भाई कि भाई ये बहुत सच में भाई दिखाने वाला है भाई। मेरे भाई तू एक काम कर, तू रुक जा, मैं टाइम देखने दे। तू ना हड्डी बच के चमड़ा मिनट में, क्योंकि घड़ी नहीं है ना इसीलिए, हड्डी बच के चमड़ा मिनट में तू क्या कर, बिल्कुल पाँच मिनट बाद में तू ना फुर्सत से, एकदम फुर्सत से तू हगने जा भाई।
Nice.
जा हग और धो के आइयो, फॉरेनर लोगों के जैसा पूछ के मत आना पेपर से, ठीक है, धो के आइयो, फिर आके मुझसे बात करियो। और ये कैसा माइक तू यार पूरा मुंह के अंदर घुसा के बात कर रहा है, और ये कैसा कैसा शेप का माइक यूज करता है भाई, तू क्या कर रहा है भाई? थोड़ा संभल के, कहीं माइक में गिर गया तो ये हो जाएगा।
गाइस, इजेकियल में lucifer को beautiful, wise and powerful describe किया गया है, वेयर is Bible में lucifer को करप्ट और रेबल बताया गया है,
मुझे लगता है कि इस भाई के गले में अभी तक माइक अटका हुआ है, पहले माइक निकालो फिर मैं समझाता हूँ। वेरी गुड। अब भाई सुन, ये भाई ऐसा बता रहा है कि इजिकल की पुस्तक में lucifer को ना बहुत अच्छा बताया गया है, लेकिन bible में बहुत बुरा बताया गया है। अरे मेरे घनचक्कर, मेरे चिलगोजे भाई, bible में 66 बुक्स हैं, पूरे 66 किताब को, 66 किताब को bible कहते हैं, उसमें से एक इजिकल की पुस्तक भी है। और ये जानबूझ के ऐसा इजिकल की पुस्तक ये बताती है, bible की पुस्तक ये बताती है, 66 किताबें पूरी मिलके bible बनती है, लेकिन ये जानबूझ के अलग-अलग दिखा रहा है कि, अ, इजिकल की पुस्तक अलग है, bible अलग है, ये ऐसे दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि ये लोगों को भरमाना चाहता है।
जिसने गॉड के अगेंस्ट रेवोल्यूशन क्रिएट कर दी थी।
lucifer ने परमेश्वर के खिलाफ रेवोल्यूशन यानी क्रांति नहीं की थी, उसने परमेश्वर के खिलाफ रिबेलियन यानी विद्रोह किया था। दोनों में ह्यूज डिफरेंस है, दोनों में बहुत बड़ी भिन्नताएं हैं। क्रांति अलग चीज होती है और रिबेलियन यानी विद्रोह अलग चीज होती है।
लेकिन क्यों? वेयर इज jesus को bible में डिस्क्राइब किया गया है as the light of the world, एक बार जॉन 8:12 में और दूसरा जॉन 9:5 में, जिसमें खुद jesus ने कहा है कि I am the light of the world. और इसके साथ साथ रेवलेशन 22:16 में jesus ने अपने आप को एज अ मॉर्निंग स्टार भी डिस्क्राइब किया है। Yes, Jesus is self describe bringer of light and morning star. लेकिन क्या आप जानते हो lucifer ये जो नाम है उसका लैटिन में मतलब क्या होता है? इसका मतलब है light bringer and morning star. और आइसिया 1412 में भी lucifer को बोला गया है द मॉर्निंग स्टार।
मेरे भाई, अगर bible के अंदर के बुक्स के नाम इंग्लिश में नहीं बोली जाती ना, तो हिंदी में बोल दो यार, यशाया। आइसिया क्या होता है? तूने किसको देखा भाई आइसिया?
और आइसिया
तूने किसको देखा? हाँ, आइसिया नहीं होता, अगर इंग्लिश में बोलना है तो आइजाया। अगर bible की पुस्तकों के नाम इंग्लिश में नहीं बोली जा रही तो हिंदी में बोल दो यशाया। फिनिश।
How have you fallen from the heaven, morning star, son of dawn, you have been cast down to the earth. And guys इतना ही नहीं, आइसिया वन
फिर से आइजाया को आइसिया बोल रहा है। अरे यशायाह बोल दे हिंदी में। पर नहीं, पर नहीं, अरे दीदी, अरे दीदी आ गई। पर नहीं, हमको तो इंग्लिश ठोकना है, हमको तो इंग्लिश ठोकना है। बक
फोर वन टू और भी बहुत ज़्यादा क्रूशल इन्फॉर्मेशन को रिवील करता है आगे, जैसे कि लूसिफर हेवन में ओरिजिनेट होने के बाद भी उसे अर्थ में भेजा गया था।
लूसिफर भेजा नहीं गया था, वो भगाया गया था, निकाला गया था। चल भाग, ऐसे बोल के, जैसे मैं तुझे भगा रहा हूँ।
एंड वो कैसे सन ऑफ द डॉन है। एंड वही मेन स्ट्रीम क्रिश्चियनिटी में जीसस को भी कहा गया है सन ऑफ द गॉड, जो कि हेवन में ओरिजिनेट होने के बाद वो उन्हें अर्थ में भेजा गया था टू सेव द ह्यूमैनिटी, मतलब इंसानियत को बचाने आए थे वो।
मेरे भाई, तू जो ये क्लेम कर रहा है ना कि yeshu masih स्वर्ग में बनाए गए थे, तू मुझे bible से दिखा कहाँ लिखा है bible में कि yeshu masih स्वर्ग में बनाए गए थे। yeshu masih स्वर्ग में बनाए नहीं गए थे, वो अनंत काल से है। पार्ट टू वाला वीडियो में जो वचन बताया वो फिर से बताना पड़ेगा क्या? यूहन्ना एक एक, यूहन्ना एक चौदह, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था और वचन देहधारी होकर हमारे बीच में डेरा किया। वो बनाया गया नहीं है भाई।
एंड गाइस ना ही तीर्थ की बुक एज अ रेफरेंस हम यूज़ कर रहे हैं, बट यूसीएलए के एक प्रोफेसर ने भी ये बात को क्लियर किया था कि लूसिफर असल में शैतान था ही नहीं, बल्कि वो भी असल में हेवन से नीचे गिरा था।
कभी बोलता है कि लूसिफर स्वर्ग से भेजा गया था,
जैसे कि लूसिफर हेवन में ओरिजिनेट होने के बाद भी उसे अर्थ में भेजा गया था।
और कभी बोलता है कि लूसिफर गिर गया था।
लूसिफर असल में शैतान था ही नहीं, बल्कि वो भी असल में हेवन से नीचे गिरा था।
अबे तुम खुद कंफ्यूज हो, कभी बोलते हो लूसिफर भेजा गया था, कभी बोलते हो वो खुद गिरा था। पहले खुद क्लियर हो जाओ, फिर उसके बाद में वीडियो बनाना। भाई ज्यादा सब्सक्राइबर होने से कुछ नहीं हुंडा, कुछ नहीं हुंदा। <laughs>
एंड वो भी असल में गॉड के एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा ही था। बस उसे लूसिफर को एक शैतान इसलिए कंसीडर किया जाता है मेन स्ट्रीम क्रिश्चियनिटी में क्योंकि वो evil गॉड की जो भी काली करतूतें थी वो सब चीज़ें लोगों के सामने आके रख देता, फिर सारी चीज़ें उलट पुलट हो जाती थी।
नहीं भाई, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये भाई झूठ बोल रहा है। अगर आप आइसिया वचन चौदह, बारहवां और तेरहवां वचन पढ़ेंगे, स्पेशली तेरहवां वचन पढ़ेंगे, तो यहाँ पर साफ-साफ दिया गया है कि शैतान को यानी लूसिफर को क्यों फेंका गया था। तू मन में कहता था कि मैं स्वर्ग पर चढ़ूंगा और अपने सिंहासन को ईश्वर के तारागण से अधिक ऊंचा करूंगा और उत्तर दिशा की छोर पर सभा के पर्वत पर विराजूंगा। तो वो परमेश्वर से भी ऊंचा होना चाहता था, घमंड के कारण उसे निकाला गया, इसलिए नहीं कि वो परमेश्वर का पर्दाफाश कर देगा बोल के।
सो गाइस, क्या सिर्फ इतनी सी इंफॉर्मेशन इनफ है ये समझने के लिए कि लूसिफ़ेर innocent था? सो वेल, इन सारे ही वर्सेस और कोट्स के बेसिस पर लूसिफर और जीसस के बीच कुछ तो कनेक्शन डेफिनेटली था।
जिसे और समझने के लिए जानना होगा कि क्यों लूसिफर गॉड को ओवरथ्रो करना चाहता था। According to Bible and specifically Ezekiel, Lucifer God बनना चाहता था और उसने गॉड के अगेंस्ट रेबल किया था,
जरा एक मिनट, अभी कुछ देर पहले तो ये बोल रहा था ना कि लूसीफर ने परमेश्वर के खिलाफ रेवोल्यूशन किया यानी क्रांति किया। तब मैंने बताया था कि लूसीफर ने रेवोल्यूशन नहीं, क्रांति नहीं की थी, बल्कि उसने रिबेलियन किया यानी विद्रोह किया था।
जिसने गॉड के अगेंस्ट रेवोल्यूशन क्रिएट कर दी थी। लूसिफर गॉड बनना चाहता था और उसने गॉड के अगेंस्ट रेबल किया था,
फिर से बोलता हूँ मेरे भाई कि एक बात करना भाई, कभी बोलता है रेवोल्यूशन किया, कभी बोलता है रिबेलियन किया, तो एक बात करना, क्या दोगलों की जैसा दोगले लोग होते हैं ना, इधर भी जाके उससे बातचीत करेंगे, हाँ फिर इधर से आके उससे बात करेंगे, उसकी चुगली करेंगे। ऐसा मत कर भाई, दोगला मत बन, किसी एक तरफ रहे, या तो उस तरफ रहे, या तो बोल रेवोल्यूशन किया, क्रांति की तो की, बस उसी साइड रहे, या तो फिर इस साइड रहे कि उसने यानी परमेश्वर से विद्रोह किया। एक तरफ रहना भाई, क्या दोगले की तरह कभी इधर बोलता है, कभी उधर जाता है, कभी इधर जाता
जो कि एक्चुअल में एक फेल्ड अटेम्प्ट था। इसके बाद उसे तुरंत अर्थ पे भेज दिया गया था। अर्थ पे लूसिफर ने सबको कहा था कि everyone can become God, और यही चीज गार्डन ऑफ ईडन में भी हुई थी, जहाँ लूसिफर एक सर्पेंट के फॉर्म में गया था और उसने ईव को कहा कि she can become like God. उसने एक्चुअल में ये कहा था, you will not certainly die for God knows that when you eat from it your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil. And of course उसे खाने के बाद ना एडम ना ईव कोई भी नहीं मरे थे, right?
है। Not right, you are not right, you are wrong. जिस दिन आदम और हवा ने वो फल खाया ना, उसी दिन आदम और हवा की मृत्यु हो चुकी थी। लेकिन वो मृत्यु कैसी थी, यहाँ पर मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा bible के वचन दिखा के। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे भाई बहनों को कि कृपया करके जरा ध्यान से सुनिए। अगर आप कहीं और जगह हैं, बाहर हैं, तो पॉज कर दीजिए, मत देखिए ये वीडियो, बाद में देखना जब आप खाली जगह में होंगे, हल्ला चिल्ला नहीं होना, ऐसी जगह में बैठिए, फिर अच्छे से समझिए। चलिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि क्या शैतान ने झूठ बोला या फिर परमेश्वर ने जो कहा था कि तुम उसी दिन मरोगे, फिर आदम और हवा तो मरे नहीं, तो इसका क्या मतलब है, कौन सही है? चलिए देखते हैं कि यहोवा परमेश्वर ने जितने बनेले पशु बनाए थे उनमें से सर्प धूर्त था और उसने स्त्री से कहा, क्या सच है कि परमेश्वर ने कहा कि तुम इस वाटिका के किसी वृक्ष का फल ना खाना? स्त्री ने सर्प से कहा, इस वाटिका के वृक्षों के फल हम खा सकते हैं, पर जो वृक्ष वाटिका के बीच में है उस फल के विषय में परमेश्वर ने कहा है कि ना तो तुम उसको खाना और ना उसको छूना, नहीं तो मर जाओगे। तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय ना मरोगे। तो यहाँ पर शैतान क्या झूठ बोल रहा है कि तुम सच में नहीं मरोगे? देखिए ये बहुत गहरी बात है।
क्या यहाँ पर शैतान सच बोल रहा है कि तुम नहीं मरोगे? आदम हवा ने तो फल खाया लेकिन वो मरे नहीं, तो क्या बात है भाई? क्या शैतान सच बोल रहा है और परमेश्वर हमसे सच छिपा रहा है? क्या ऐसा है? बिल्कुल नहीं। देखिए यहाँ पर जो शैतान बात कर रहा है ना, ये शारीरिक बात कर रहा है, लेकिन यहाँ पर गौर कीजिए, तब सर्प ने स्त्री से कहा तुम निश्चय ना मरोगे। तो आदम और हवा तो मरे नहीं, तो क्या परमेश्वर फिर झूठ बोल रहे थे क्या? देखो, ना वो फल खाना ना उसे छूना, नहीं तो तुम मर जाओगे। तो ये परमेश्वर तो कह रहा है मर जाओगे, लेकिन आदम और हवा ने तो वो फल खाया लेकिन वो मरा नहीं। इसका मतलब क्या शैतान सच बोल रहा था क्या? लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पर जिस मृत्यु की बात शैतान कर रहा है ना कि तुम नहीं मरोगे, ये शारीरिक मृत्यु की बात कर रहा है शैतान कि तुम शरीर से नहीं मरोगे। तो यहाँ पर सांप एक तरीके से सच बोल रहा है कि तुम नहीं मरोगे, फिजिकल डेथ, शारीरिक मृत्यु नहीं होगी। लेकिन परमेश्वर भी झूठ नहीं बोल रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर परमेश्वर भी सच बोल रहे हैं कि तुम उस फल को छुओगे या खाओगे, हाँ, उसको छुओगे या खाओगे तो तुम मरोगे। तो दोनों ही, दोनों ही सच है यहाँ पर। लेकिन सांप का जो सच है, यानी शैतान का जो सच है, वो आधा सच है कि तुम नहीं मरोगे। ये हाफ ट्रूथ है, पूरा सच, पूरा सच्चाई नहीं बोल रहा है। आप कहीं पर भी देखना, यहाँ पर हवा कहीं पर भी नहीं बोलती परमेश्वर से कि सांप ने मुझसे झूठ बोला, सांप ने मुझसे झूठ बोला, सांप ने मुझसे झूठ बोला, कहीं पर भी नहीं बोलती। बल्कि हवा बोलती है कि सांप ने मुझे भरमा दिया, सांप ने मुझे भरमा दिया। भरमाना क्या होता है? जब कोई आदमी किसी को भरमाता है ना, उसमें सच्चाई होती है लेकिन आधी सच्चाई होती है। मान लीजिए कि ये बोतल यहाँ से छेद है, लेकिन मैं आपको ये बोल के ये बोतल बेच रहा हूँ कि ये जो बोतल है इसे आप खरीद लो, ये बोतल पानी स्टोर करता है, मतलब इसके अंदर आप पानी रख सकते हो, पानी पी सकते हो, लेकिन मैंने बताया नहीं कि इसके नीचे छेद है, तो ये आधा सच है। तो ऐसे ही यहाँ पर जो शैतान बोल रहा है ना कि तुम नहीं मरोगे, यहाँ पर शैतान शारीरिक रीति से बोल रहा है कि तुम उस समय नहीं मरोगे, ठीक है। लेकिन परमेश्वर जिस मृत्यु के बारे में बात कर रहे हैं कि जिस दिन तुम वो फल खाओगे तुम मर जाओगे, ये आत्मिक मृत्यु की बात हो रही है कि तुम मर जाओगे आत्मा में, कि तुम्हारा, देखो आ, आदम और हवा फल खाने से पहले बिल्कुल पवित्र थे। हाँ, यहाँ पर एक तरीके से अगर देखा जाए तो परमेश्वर सच बोल रहा है। क्यों, वो मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि आदम और हवा फल खाने से पहले बिल्कुल पवित्र थे, प्योर थे, उनके अंदर कोई पाप नहीं था। तो एक तरीके से आदम और हवा परमेश्वर के जैसे थे। कब? तब जब आदम और हवा ने फल नहीं खाया था, तब वो परमेश्वर के समान थे, परमेश्वर के जैसे थे पवित्रता में, आत्मा में। और जिस दिन उन्होंने वो फल खाया उनकी आत्मा उसी दिन मर गई, दूषित हो गई उनकी आत्मा।
आत्मा से आज हम देखते हैं फल खाने के बाद क्या है आज का हाल। आज का हाल ये है कि आज सबके मन के अंदर से बुराई उत्पन्न होती है। नोआ के टाइम में सबको ख़त्म करने के बाद में बाढ़ से क्या कहते हैं कि आज से मैं इंसान को मैं बाढ़ से ख़त्म नहीं करूँगा, क्योंकि इंसान के मन से ही बुराई उत्पन्न होती है। तो जब वो फल खाए ना तो इंसान का जो आत्मा उसी दिन मर गया है। तो परमेश्वर यहाँ पर सच बोल रहे थे, लेकिन शैतान भी यहाँ पर आधा सच ये बोल रहा था कि तुम नहीं मरोगे। यहाँ पर ये शैतान जो है शरीर के बारे में बता रहा था, मैटेरियलिस्टिक चीज़ों के बारे में, भौतिक चीज़ों के बारे में। ये शरीर एक भौतिक चीज़ है ना, जो छू सकने वाली चीज़। तो यहाँ पर शैतान आधा सच बता रहा था कि तुम जो ये फल खाओगे तुम नहीं मरोगे, लेकिन शैतान ने ये नहीं बताया कि तुम्हारा आत्मा मर जाएगा, तुम आत्मा मर जाएगा। कि क्योंकि देखो फल खाने से पहले आदम और हवा बिल्कुल पवित्र थे, एकदम पवित्र। उस समय में आदम और हवा फल खाने से पहले परमेश्वर के समान थे, हम्म? लेकिन यहाँ पर उनकी शारीरिक मृत्यु फल खाने के बाद में नहीं होती है। यहाँ पर शैतान ने भरमा दिया हवा को। कैसे भरमाया कि तुम्हारा शरीर नहीं मरेगा, लेकिन ये नहीं बताया कि ये फल खाने के बाद तुम दूषित हो जाओगे तो तुम्हारी आत्मा दूषित हो जाएगी और तुम्हारी आत्मा मर जाएगी। कैसी आत्मा मर जाएगी? जो पवित्र था आत्मा तुम्हारा पहले, फल खाने से पहले पवित्रता ही था, परमेश्वर के जैसा था। आगे बढ़ते, वरना परमेश्वर आप जानता है कि जिस दिन तुम उस, उसका फल खाओगे उसी दिन तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। ये भी सत्य है, लेकिन ये आधा सत्य है। यहाँ पर शैतान क्या बोल रहा है कि जिस दिन तुम वो फल खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। यहाँ पर वही हुआ, आदम और हवा ने जब वो फल खाया तो दोनों की आंखें खुल गई। वो दोनों देख पा रहे थे कि क्या बुराई है, क्या अच्छाई है, और तुम भले बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे। तो एक तरीके से शैतान यहाँ पर झूठ नहीं बोल रहा है, लेकिन यहाँ पर कैसा आधा सच बताया जा रहा है। शैतान आधा सच बता रहा है, लेकिन क्या सही है? मान लीजिए कि एक आदमी है जिसका नाम है पिंकू, एक दूसरा आदमी है जिसका नाम है चिंटू। पिंकू और चिंटू। पिंकू एक ऐसा आदमी है जो भले बुरे का ज्ञान रखता है। भले बुरे का ज्ञान रखने का मतलब ये है कि उसके मन में भी बुराई उत्पन्न होती है, जन्म लेती है कि कुछ बुराई करना है। अब वो बुराई करता है नहीं करता है वो अलग बात है, लेकिन मन में उसका बुराई उत्पन्न होता है पिंटू का, पिंटू या पिंकू जो भी है। यहाँ पर दूसरा आदमी है चिंटू। तो चिंटू क्या है, उसने वो फल नहीं खाया और उसके अंदर बुराई क्या है वो नहीं मालूम, और उसके मन में बुराई जन्म भी नहीं लेती कि कुछ बुरा करूँगा बोल के। तो यहाँ पर कौन सा आदमी ज़्यादा परमेश्वर के जैसा है, पिंकू जो भले बुरे का ज्ञान रखता है, या फिर चिंटू जिसके अंदर बुराई है ही नहीं क्योंकि उसने वो फल नहीं खाया? ऑब्वियसली यहाँ पर चिंटू जिसके अंदर बुराई है ही नहीं क्यों, क्योंकि उसने फल नहीं खाया, वो परमेश्वर के जैसा है, परमेश्वर के समान है, पवित्र है, प्योर है। लेकिन यहाँ पर शैतान कैसा आधा सत्य बता रहा है कि आदम और हवा का आंख तो खुला वो फल खाने के बाद में, लेकिन हुआ क्या? बुराई, आज देख लो ना, बुराई उत्पन्न होती है, रेप, मर्डर, ये जि-, जितने भी बुरे बुरे हत्या वत्या, ये सब रेप क्यों हो रहा है? ये उसी फल के खाने की वजह से हो रहा है, क्योंकि वो फल जब खाए ना तो क्या बुरा है, क्या, क्या अच्छा है, ये हमारे अंदर से ही जन्म लेती है। लेकिन अगर वो फल नहीं खाता आदम और हवा तो क्या होता? अगर हम वो फल नहीं खाते ना तो हम सबसे ज़्यादा परमेश्वर के जैसा होते, क्योंकि परमेश्वर पवित्र है, तो हम उसके जैसा पवित्र होते, परमेश्वर के जैसा। तो शैतान यहाँ पर आधा सच बता के भरमा दिया। अभी देखिए यहाँ पर जो परमेश्वर ने हवा से पूछा ना तो तूने क्या किया, तो यहाँ पर देखिए स-, हवा कहती है, स-, स्त्री ने कहा सर्प ने मुझे बहका दिया तब मैंने खाया। यहाँ पर हवा नहीं बोल रही कि सर्प ने मुझे, सांप ने मुझे झूठ बोला, मुझसे झूठ बोला। उसने झूठ नहीं बोला था, शैतान ने आधा सच बताया था, लेकिन वह आधा सच, आधा अधूरा सच हमारे लिए नुकसानदायक है। यहाँ पर हवा क्या बोल रही है कि पर उस सर्प ने मुझे बहका दिया, यानी बहकाया, झूठ नहीं बोला सांप ने। यानी जो शैतान बोल रहा था ना कि तुम नहीं मरोगे, वो आधा सच था। शरीर में वो नहीं मरे बेशक उस दिन, लेकिन आत्मा में उसी दिन वो मर गए, क्योंकि वो परमेश्वर के जैसा पवित्र थे पहले आदम हवा, और जब बुराई उस उनके अंदर घुस गई उसी दिन उनकी आत्मा मर गई। तो अभी आत्मा को हम कैसे जगा सकते हैं फिर से? bible बताती है कि अगर आप परमेश्वर में विश्वास करते हैं तो आपकी आत्मा फिर से जगाई जाएगी अनंत काल के लिए। अगर आप परमेश्वर में विश्वास करते हैं और उसकी आत्मा आपके अंदर है, तो अ-, अगर आप yeshu में विश्वास करेंगे तो yeshu के द्वारा आपकी आत्मा फिर से जगाई जाएगी और अनंत काल के लिए जगाई जाएगी। तो शैतान कितना चला के देखा, उसने झूठ भी नहीं बोला, आधा सच बताया और आधा सच बता के शैतान, अ, आदम और हवा को बहका दिया। झूठ नहीं बोला लेकिन बहका दिया।
Because अब bible में क्लियरली स्टेट किया था कि गॉड ने एडम को कहा था कि if they eat from the tree वो लोग मारे जाएंगे। So according to the Bible Lucifer desired to be God और वो ह्यूमैनिटी को गॉड जैसा बनने का रास्ता भी दिखाता था। बट यही काम तो jesus ने भी किया था। ये सारी बातें सुन के बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज तो लगता है, पर आपको पता है कि जूस ने भी jesus को क्यों मारा था? क्योंकि jesus ने अपने आप को गॉड साबित कर दिया था।
इसके ऊपर जो मैंने वीडियो बनाया पार्ट टू, उसमें ये बोलता है कि yeshu masih एक मैसेंजर है, केवल एक पैगंबर है। अब एक बात में रहो ना, फिर से दोगलापन चालू, फिर से।
एंड jesus ने पलट के ये वाला जवाब दिया था कि मैं तो भगवान नहीं हूँ, लेकिन आप सब हो, आप सब के सब भगवान हो। एंड ये सारी बातें गॉस्पेल ऑफ जॉन में लिखी है।
तो फिर से हमारा चिलगोजा भाई बोलता है कि yeshu masih ने कहा कि मैं तो परमेश्वर नहीं हूँ, तुम सब परमेश्वर हो, तुम सब सारे लोग, yeshu masih ने ऐसा कहा, ये बोलता है। तो मैं इससे पूछना चाहूँगा, भाई यूहन्ना की पुस्तक बता रहे हो ना, तो बताओ ना यूहन्ना की पुस्तक कौन सा चैप्टर कौन सा वर्स है, आप बात करो, कहाँ लिखा है बताओ जरा, हम भी पढ़े।
एंड गाइस आपको याद है मैंने जूडस वाली कहानी में मैं आपको एक बात बताया था कि अगर jesus थोड़े और देर तक रुक जाते हैं। अगर या तो jesus या फिर जूडस, क्योंकि उन दोनों को ही असली रियलिटी के बारे में पता था, अगर वो दोनों में से कोई एक भी रुक जाता तो वो आगे आने वाली ह्यूमैनिटी को सारी चीज़ें सच सच बता देता था एंड ह्यूमैनिटी को गॉड बनने के राह तक लेके चले जाता था। लेकिन एनीवेज उनके पास ज़्यादा समय नहीं था।
हम सब भी भगवान हो सकते हैं, ये बात यहूदा इस्करियोती ने लोगों को क्यों नहीं बताया? तो ये बोल रहा है कि उनके पास समय कम था। अरे भाई, यहूदा इस्करियोती लगभग yeshu masih के साथ तीन साल तक था, लगभग करीबन तीन साल तक था। और उन तीन सालों में ऐसा क्यों नहीं हुआ कि उसने एक बार भी लोगों को जाके yeshu masih का झूठ बताया जाके कि yeshu परमेश्वर नहीं है, हम शैतान को पूज रहे, क्यों नहीं बताया? इसलिए क्योंकि ये झूठ था। ऐसे वीडियो बनाता ना ये।
And guys book of John में भी लिखा गया है कि jesus एक्चुअल में गार्डन ऑफ ईडन में थे, लेकिन हम सब जानते हैं कि bible में कहीं पे भी ये वाली बात का जिक्र नहीं है कि jesus गार्डन ऑफ ईडन में थे उस समय। बुक ऑफ जॉन में तो ये वाली बात लिखी है कि jesus ही थे वो सरपेंट जिसने गार्डन ऑफ ईडन में जाके एडम को कन्विंस कर लिया था वो फ्रूट खाने के लिए।
तो इस भाई के मुताबिक yeshu masih सांप बन के आया, यानी शैतान बन के आया, और फिर उसने हवा को भरमाया, और फिर वही yeshu masih उसी इंसान के पाप के लिए क्रूस पे इतना बड़ा बड़ा कील खाया। यहाँ पर बाप रे कितना दर्द किया होगा, सोचो, इधर इधर पैरों में यहाँ भाला मारा, उसी आदमी के लिए मरा। अच्छा बेटे, yeshu masih उसी आदमी के लिए पहले उसको पाप कराया और उसी आदमी के लिए फिर वो मरा। ये कैसा लॉजिक है भाई तेरा? हाँ, इसको पानी पिला पिला के मारना पड़ेगा शायद।
यानी jesus और lucifer में दोनों में एक क्रिस्टल क्लियर कनेक्शन है। एंड गाइस एक्चुअल में देखा जाए तो गॉस्पेल ऑफ जॉन भी यही चीज एक्सप्लेन और रिवील करती है कि bible का गॉड फेक है और बेहद evil है, जो लोगों को सिर्फ अंधेरे में रखना चाहता है, सिर्फ लोगों को अपना स्लेव बनाना चाहता है।
नहीं भाई, गॉस्पेल ऑफ जॉन अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें ये बताया गया है कि yeshu masih परमेश्वर है, त्रिएक परमेश्वर का भाग है।
एंड गाइस ये वही गॉड है जो सिर्फ गॉड होने का दावा करता है, दिखावा करता है, लेकिन है नहीं, सिर्फ एक evil गॉड है ये। एंड ये सारी बातें मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सारी बातें तीर्थ भी नहीं कह रहा है, ये सारी बातें एक्चुअल में बहुत सारे बैंड बुक्स में लिखी गई है। ये वो बैंड बुक्स है जिसे चर्च ने लाइक बाहर आने से पहले ही, पब्लिश होने से पहले ही उसे बैन कर दी कि नहीं, लोग इसे नहीं देखना चाहेंगे।
नहीं भाई, ऐसा नहीं है। शुरुआत से ही झूठी शिक्षा है। उत्पत्ति की पुस्तक से ही शैतान किस तरीके से सांप के जरिए झूठी शिक्षा डाल रहा था हवा के दिमाग में, तो शुरुआत से ही झूठी शिक्षा है। और इन सब बुक्स को इसीलिए बाहर रखा गया है क्योंकि ये सारी बुक्स परमेश्वर की आत्मा द्वारा नहीं लिखी गई हैं। बाकी जितनी भी किताबें इस दुनिया की, जो bible को गलत बोलती है या, या गोस्पेल ऑफ फलाना ढिनकाना बोलती है। और जितनी ये इसमें जितनी किताब है ना 66 बुक्स, केवल वो 66 बुक्स ही पवित्र आत्मा द्वारा लिखी गई है, यानी पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखी गई है। Inspiration by Holy Spirit, written by the inspiration of Holy Spirit. ये 66 बुक्स को छोड़ बाहर से जितनी भी पुस्तक है ना वो पवित्र आत्मा द्वारा नहीं लिखी गई है, यानी परमेश्वर ने इंसान को इस्तेमाल करके नहीं लिखी गई है। तो इसीलिए उन सब बुक्स को बाहर रखा गया है, अंदर नहीं डाला। वरना तो भाई अगर इसमें चाहते, अगर सच में चाहते ना, इसमें हज़ार दो हज़ार बुक्स डाल सकते थे, लेकिन केवल चुन के 66 बुक्स डाला गया है। क्यों? क्योंकि केवल 66 बुक्स ही परमेश्वर द्वारा लिखी गई है।
लोगों को हमको ये नहीं दिखाना है, अदरवाइज हमारे हाथों से कंट्रोल निकल जाएगा लोगों का।
लोगों में से चर्च का कंट्रोल निकल जाएगा। हाँ, चर्च में जाके ना तुम्हें रोज बर्तन मांजने होते हैं, वो बर-, चर्च जो है वो बर्तन मजवाता है, वो कपड़े धुलवाता है। चर्च, चर्च में जाके कोई बुरी बातें नहीं सीखते, चर्च में जाके अच्छी बातें सीखते हैं। दारू मत पियो, व्यभिचार मत करो, पाप मत करो, ये मत करो, हत्या मत करो, रेप मत करो, ये सारे पाप है। अच्छी बातें सीखती है। क्या कंट्रोल खो जाएगा? तुम ना ये शैतान का पुजारी उल्टा इल्जाम लगा रहा है कि चर्च कंट्रोल करता है लोगों को, लेकिन असलियत में ये लोग कंट्रोल करते हैं ऐसे लोगों का ब्रेन वॉश करके।
एंड गाइज उन बैंड बुक्स में एक बात एकदम क्लियर रखी है कि Jesus is not the son of the evil God, but he is actually a son of the real God, the real, the divine God.
कभी कहता है yeshu masih पैगंबर है, कभी कहता है yeshu masih परमेश्वर है, कभी कहता है yeshu masih वो सांप था जिसने हवा को भरमाया, यानी yeshu masih को शैतान कह रहा है। और कभी कहता है कि yeshu masih bible के जो परमेश्वर है वो bible का परमेश्वर yeshu masih का पिता नहीं था, बल्कि कोई दूसरा ही परमेश्वर है, कोई दूसरा एक अलग परमेश्वर है, yeshu masih उसका बेटा था। मैं सच बता रहा हूँ, ये बंदा सबकी फिरकी ले रहा है, फिरकी। लेकिन जो bible को जानते हैं वो सत्य को जानते हैं। और yeshu masih ने कहा है ना कि जो सत्य को जानेगा, सत्य कौन है? मार्ग सत्य और जीवन मैं हूँ। कौन? yeshu masih। जो yeshu masih को जानता है उसकी फिरकी कोई नहीं ले सकता।
वो उतने ही डिवाइन है जितने हम सब हैं, आप सब हो। लेकिन गाइज हम सब अपना डिवाइन नेचर भूल चुके हैं, अपनी पावर्स भूल चुके हैं।
ये बंदा अलग ही फैंटेसी रेल्म में है जहाँ पर सबके पास पावर्स होती हैं, ऐसे ऐसे करते हैं जहाँ पर सब। देखो इस, इसका पार्ट टू में देखो ऐसे ऐसे कर रहा है इसका ये शैतान का चमचा। अरे मेरे भाई <laughs> पावर्स भूल गया। ये इसके पास क्या पावर्स था? ये बिना नाक में उंगली डाले नाक में से ना गंध निकालता था। ये बिना पानी के पिछवाड़ा धो लेता था। ये घुटनों के बल चल के स्कूल जाया करता था।
कि bible में दिया गया lucifer का डिस्क्रिप्शन और बैंड बुक्स में दिया गया jesus का डिस्क्रिप्शन अलग अलग नहीं है, एक ही है।
चलिए देखते हैं डिस्क्रिप्शन एक बार सही से। ये जो बोल रहा है ना, तो यहाँ पर lucifer का डिस्क्रिप्शन है लाइट ऑफ द वर्ल्ड, यानी जो शैतान है वो संसार की ज्योति है। लेकिन ये गलत है, ये झूठ है। कहीं पर भी bible में लाइट ऑफ द वर्ल्ड शैतान को नहीं बोला गया। yeshu masih को लाइट ब्रिंगर बोल रहा है, यानी लाइट लाने वाला। yeshu masih असल में लाइट ऑफ द वर्ल्ड है। तो इसने कैसा हेरा फेरी किया है, देखा। अभी यहाँ पर देखो मॉर्निंग स्टार, lucifer को भोर का तारा बोला गया है, yeshu masih को भी भोर का तारा बोला गया है। हाँ ये सच है, लेकिन दोनों को भोर का तारा क्यों बोला गया है? देखिए, भोर का तारा जो शब्द इस्तेमाल किया गया है lucifer के लिए, यानी शैतान के लिए भी और परमेश्वर के लिए भी। अगर आप यशायाह चौदह बारह और तेरहवां वचन पढ़ेंगे तो यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले पढ़ते हैं जो भोर का तारा lucifer के लिए यानी शैतान के लिए इस्तेमाल किया गया है वो क्यों किया गया है। हे भोर के चमकने वाले तारे, तू क्यों कर आकाश से गिर पड़ा है? सवाल पूछ रहे हैं। तू जो जाति जाति को हरा देता था, तू अब कैसे कटकर भूमि पर गिराया गया है? तेरहवां वचन, तू मन में कहता तो था कि मैं स्वर्ग पर चढ़ूंगा, मैं अपने सिंहासन को ईश्वर के तारागण से अधिक ऊंचा करूंगा और उत्तर दिशा की छोर पर सभा के पर्वत पर विराजूंगा। तो यहां पर भोर का तारा शब्द इस्तेमाल किया गया है lucifer शैतान के लिए, ओके। लेकिन क्यों? देखिए यहां पर ये नहीं बोल रहा है कि lucifer भोर का तारा है। अगर हम गौर से देखें तो यहां पर ये कह रहा है, ये वचन ये कह रहा है कि lucifer एक समय में भोर का तारा था, लेकिन क्या हुआ, तू गिर पड़ा। क्या हुआ ऐसा? कहने का मतलब है यहां पर जो भोर का तारा शब्द इस्तेमाल किया गया है, भोर का तारा जो शब्द है इसका मतलब होता है पथ, अवदा, पोजीशन, ओके। यानी lucifer जो है वो एक समय में सब स्वर्गदूतों से ऊंचा था, उसका पथ ऊंचा था। जैसे भारत में राष्ट्रपति का पथ सबसे ऊंचा है ना, वैसे ही lucifer का पथ सब स्वर्गदूतों में सबसे ऊंचा था, ओके। भोर का तारा का मतलब होता है पथ। तो यहाँ पर यह नहीं कह रहा है कि lucifer भोर का तारा है, बल्कि यहाँ पर यह कह रहा है कि lucifer तू तो एक समय में भोर का तारा था, लेकिन तू क्यों कर आकाश से गिर पड़ा है? सवाल भी है, क्वेश्चन मार्क देखिए पीछे। कहने का ये मतलब है तू एक समय में ऊंचा तेरा पथ था, ऊंचा तेरा पोजीशन और अवदा था, क्या ऐसा हुआ तू गिरा दिया गया? अभी यही चीज अगर हम प्रकाशित वाक्य बाईस सोलहवें वचन में देखेंगे तो yeshu masih के लिए भी सेम यही भोर का तारा शब्द इस्तेमाल किया गया है। मुझ yeshu ने अपने स्वर्गदूतों को इसलिए भेजा कि तुम्हारे आगे कलीसियाओं के विषय में इन बातों की गवाही दे। मैं दाऊद का मूल और वंश, अभी ध्यान दीजिए, मैं दाऊद का मूल और वंश और भोर का चमकता हुआ तारा हूं। तो यहां पर क्यों दाऊद का मूल वंश और भोर का चमकता हुआ तारा इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि उम्र में दाऊद yeshu masih से बड़ा है, अपने मनुष्यत्व में yeshu masih उम्र में छोटा है दाऊद से, और दाऊद के खानदान से, दाऊद के खानदान से ही दाऊद का बेटा सोलोमन, सोलोमन का बेटा ये वो, वो उसी वंश में से yeshu masih का जन्म हुआ है। अगर मनुष्य रूप में सोचा जाए तो दाऊद yeshu masih का क्या है? पर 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 दादा, पर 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 नाना, ओके, पर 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 दादा और पर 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 नाना। मरियम और यूसुफ जो yeshu masih के संसारिक पिता और माता थे, उनका जो पुरखा एंसेस्टर्स वो दाऊद था। यूसुफ का जो था वो लॉफुल था। अगर आप देखते जाएंगे आपको पता चलेगा ये और डीप स्टडी है। कानून के हिसाब से दाऊद अपना होता था, जैसे होता है ना कि मेरा कजन ब्रदर ना, कजन ब्रदर हो गया, ये ऐसा रिश्तेदार था। लेकिन मरियम जो है, मरियम डायरेक्ट कनेक्टेड थी दाऊद के साथ। तो कैसे हो सकता है कि yeshu masih दाऊद का भी मूल है और उसके वंश का भोर का तारा है, यानी पथ में दाऊद से भी ऊंचा है yeshu masih. क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर है। yeshu masih हमेशा से था। वो बात अलग है कि वो बाद में आया, दाऊद के बाद में आया इस संसार में। लेकिन यहाँ पर तो yeshu masih कह रहा है कि मैं दाऊद का मूल और वंश, उसके वंश का, उसके जो वंश का, दाऊद के वंश का मैं भोर का चमकता हुआ तारा हूँ। कहने का मतलब है मैं पथ में दाऊद से भी, अवधे में, पोजीशन में दाऊद से भी ऊंचा हूँ। और ये सच है क्योंकि yeshu masih परमेश्वर है, वो हमेशा से था, है और रहेगा। तो यहाँ पर जब bible कहती है कि भोर का तारा, तो भोर का तारा इस शब्द का मतलब ये होता है, ये पोजीशन को दिखाता है, पथ को दिखाता है, अवधि को दिखाता है, ठीक है। सिमिलैरिटीज, सिमिलैरिटीज है शैतान और yeshu में, ये ऐसे ही चिल्ला रहा है, इसको कुछ मालूम नहीं है। ओके, अगला डिस्क्रिप्शन देखते हैं। यहाँ पर क्या दिखा रहा है कि जो lucifer है यानी शैतान है, ओरिजिनेटेड इन हेवन। देखिए ये बात साफ-साफ नहीं बताई गई है कि जो शैतान है उसका जन्म या उसको परमेश्वर ने स्वर्ग में बनाया, लेकिन खैर हम चलो मान लेते हैं कि जो शैतान है उस, उसे स्वर्ग में बनाया गया है। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो yeshu masih है, yeshu masih भी स्वर्ग में बनाया गया है। मैं फिर से कहता हूँ, yeshu masih बनाया गया नहीं है, तो yeshu masih हमेशा से था और रहेगा, तो ये झूठ है। चार नंबर में lucifer जो है wanted to overthrow the evil god, यानी lucifer जो है वो दुष्ट परमेश्वर का जगह लेना चाहता था। ये सच है, लेकिन दुष्ट परमेश्वर नहीं है, केवल परमेश्वर का जगह लेना चाहता था, दुष्ट परमेश्वर नहीं, परमेश्वर भला है। yeshu masih के बारे में wanted to expose the evil god through his message, ये झूठ है। yeshu masih कभी भी परमेश्वर का खुलासा नहीं करना चाहते थे कि ये ऐसा है परमेश्वर। कि इस भाई ने और ज़्यादा कोई खास बात बताया नहीं है, बाकी वही बातें घुमा फिरा के बोल रहा है। और एक नई बात बोला है इसने कि हम ये, हम इंसान ना, आ, केवल दिमाग का तीन प्रतिशत इस्तेमाल करते हैं, और अगर हम दिमाग का सौ प्रतिशत इस्तेमाल कर लें तो हम परमेश्वर बन जाएंगे। कभी बोलता है हम परमेश्वर हैं, हम सब परमेश्वर हैं, और कभी बोलता है कि हम परमेश्वर नहीं हैं क्योंकि हम केवल तीन प्रतिशत इस्तेमाल कर रहे हैं दिमाग का। हम तब परमेश्वर बनेंगे जब हम दिमाग का सौ प्रतिशत इस्तेमाल करेंगे। तो ये खुद कंफ्यूज है, उसे कुछ नहीं पता, ये इधर उधर बाउंसिंग मार रहा है, बास्केटबॉल इधर उधर बाउंस करता है ना, सेम वैसा ही। तो ज़्यादा कुछ बात इसने बोला नहीं है, बाकी सब बातें घुमा फिरा के वही बात बोल रहा है, घिसी पिटी बातें, और स्पेशल कुछ नया चीज़ बोला नहीं है। तो वीडियो भी काफ़ी लंबी हो चुकी है, मैंने सोचा था कि इसी भाग में सब कुछ लपेट दूंगा, सब कुछ ख़त्म कर दूंगा। आज के लिए वीडियो इतना ही रखते हैं। और हाँ, अगर आप इस सेवाकाई को जो हम कर रहे हैं, लोगों को सच्चाई बता रहे हैं परमेश्वर के बारे में क्या सच है और झूठ को एक्सपोज कर रहे हैं, फॉल्स टीचर्स को एक्सपोज कर रहे हैं, तो इस सेवाकाई में आप कुछ मदद करना चाहते हैं तो ज़रूर स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर सपोर्ट कीजिएगा, Google pay या पेटीएम करके। हम्म, मैं वैसे बताता नहीं हूँ ऐसे हर वीडियो में, थोड़ा अभी शर्म लगता है बताने में ना, तो ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। खैर, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु yeshu मसीह आप सबको आशीष दे। तब तक के लिए जय मसीह की।